नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस नए वीडियो में जहां पे मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं BGMS का पूरा फॉर्मेट। जैसे आप सभी को पता है BGMS स्टार्ट होने वाला है 19 जुलाई से, टीवी पे आने वाला है। It's going to be huge, it's going to be massive and काफ़ी सारे लोग परेशान हो चुके हैं ये कैसा फॉर्मेट है, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा। तो डोंट वरी, नॉडविन ऑफिशियल से बात करके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। एंड आपको पहले से एक डिस्क्लेमर दे दूं कि आपको थोड़ा सा अतरंगी लग सकता है, थोड़ा सा पेचीदा लग सकता है, but try to understand we are making it TV friendly. So as much as entertainment हो सके, ड्रामा देखने को मिल सके, कलेश, वी ऑल लव दैट। तो फटाफट से गाइज लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। We are very close to hundred K and let's start the video. तो जैसे कि आप देख सकते हो, जो फर्स्ट हमारा हफ्ता रहने वाला है, it's going to be the opening week, 19 से 21 जुलाई। यहाँ पे आपको खेलने वाली हैं 24 टीम्स, 20 तो इनवाइटेड हैं, च-, 4 टीम्स क्वालिफाई करके आई हैं। अब इन सारे टीम्स के बीच में से मैचेस होने वाले हैं और हर एक टीम को खेलने का मौका मिलेगा सिर्फ 4 गेम्स। 4 गेम्स के बेसिस पे जो हमारी टॉप 18 टीम्स रहेंगी वो क्वालिफाई करने वाली हैं लीग स्टेजेस या ग्रुप स्टेजेस वहाँ पे, और जो बाकी 6 टीम्स रह जाएंगी, वेल, आप सोच रहे होगे उनका क्या होगा, फिर ऑडियंस वोट किया जाएगा। वहां से जो टॉप 2 टीम्स रहेंगी वही क्वालिफाई करेंगी and they will be joining the remainder 18 and they will only play the league stages. जो बाकी टीम्स रहेगी, जो 4 टीम्स, उनका सफर यहीं पे खत्म। ठीक है, पहले मैं आपको सारा फ-, फॉर्मेट समझा देता हूँ, उसके बाद जो नए नए एडिशंस हैं, जो जो पुरानी चीज़ें वापस आई है, वो सारे फीचर्स के बारे में बताऊंगा। यहाँ से देख सकते हैं आप टॉप एट क्वालिफाई, टॉप 18 क्वालिफाई किए for the group stage, uh, and then 2 from the audience poll. उसके बाद जो लीग वीक होने वाला है वो 2 वीक्स का वो रहेगा। वहाँ पे हमारी जो 20 टीमें हैं उनको डिवाइड किया जाएगा 5 ग्रुप में से, और हर ग्रुप में रहेंगे, रहेंगे 4 टीम्स, तो उनके बीच में मैचेस होंगे। यहाँ पे बहुत सारे नए नए चीज़ें ऐड किए गए हैं जिसके बारे में मैं आपको थोड़ी देर में ही एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो टॉप 4 टीम्स रहेंगे वो डायरेक्टली क्वालिफाई कर जाएंगे ग्रैंड फाइनल्स के अंदर। और वापस से याद दिला दूं एक और इम्पॉर्टेंट सूचना कि हर वीकडेज पे आपके सिर्फ 2 मैचेस रहेंगे, सिर्फ सैटरडेज और Sundays we will have 3 matches. तो उस हिसाब से यहाँ पे पूरा फॉर्मेट चलेगा। प्लेऑफ्स में 3 मैचेस रहेंगे पर डे और ग्रैंड फाइनल्स में भी 3 मैचेस पर डे रहेंगे। तो वापस आते हैं जो हमारे टॉप 4, uh, टीम्स हैं वो तो लीग स्टेजेस से क्वालिफाई कर रहे हैं डायरेक्ट फाइनल्स के अंदर। उसके बाद एक प्लेऑफ्स होगा, प्लेऑफ्स होंगे मात्र 2 दिन के। उस प्लेऑफ्स में जो रिमाइंडर 16 टीम्स रहेंगे ही वो लड़ने वाली है। वो 16 टीम्स में से जो भी टॉप 12 टीम्स होंगी वही क्वालिफाई करेंगे ग्रैंड फाइनल्स के लिए। तो आपके प्लेऑफ से 12 टीम्स हो गई और उसके बाद जो 4 टीम्स लीग स्टेजेस से ऑलरेडी टॉपर्स थे ये दोनों मिलेंगे, 16 टीम्स बन गई and over 3 days 9 matches होंगे। They will be fighting for the ultimate glory. ये तो था आपका पूरा फॉर्मेट, इसमें तो कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड है नहीं, इतने तो पढ़े लिखे हो ही सारे, समझ जाते हो।
बट यहाँ पे हमने रियलाइज किया कि मसाला मिसिंग था। Where is the masala, how do we make it TV friendly? तो हमने ऐड कर दिए कुछ कुछ नए नए चीज़ें, कुछ कुछ नए नए फीचर्स। तो यहाँ पे वापस से रीइंट्रोड्यूस हो रहा है आपका पावर प्ले, जो कि थ्रू आउट द BGMS रहने वाला है हर एक स्टेज में। Right from the opening week till the grand finals आपका पावर प्ले रहेगा। पावर प्ले आपको पता है, हम पूरे सीजन लास्ट टाइम एक्सप्लेन करते करते आप भी परेशान हो गए थे, हम भी परेशान हो गए थे, बट वापस से नए लोग जुड़े तो फिर से समझा देता हूँ। पावर प्ले के अंदर ऐसा होता है कि आप फर्स्ट जोन में जितने भी एलिमिनेशंस निकालते हो उसके आपको मिलते हैं डबल पॉइंट्स। समझ गए? प्रीटी मच स्ट्रेट फॉरवर्ड। कुछ क्लैरिफिकेशन होते हैं उसके ऊपर भी बता देता हूँ कि मान लो आपने नॉक निकाला है फर्स्ट जोन में और जो एलिमिनेशन है अब वो होता है जाके फिनिश जो निकलता है वो सेकेंड जोन के बाद होता है, तो आपको नॉर्मल पॉइंट्स ही मिलेंगे, आपको पावर प्ले पॉइंट्स नहीं मिलेंगे। ठीक है, ये तो पावर प्ले है। और ये मैं वापस से याद दिला दूं, पूरे पूरे BGMS के दौरान ये चलेगा। बट सबसे ज़्यादा जो मसाला है जो इस बार नया इंट्रोड्यूस हुआ है, that is the bounty system. ये थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है, बट डेफिनेटली मैं आपके लिए हूँ यहाँ पे, मैं आपको क्लैरिफाई कर देता हूँ। तो जो ओपनिंग वीक होगा, ओपनिंग वीक में हमारी जो टॉप फोर टीम्स रहेंगी, जब ओवरऑल स्टैंडिंग्स निकल जाएंगी जो टॉप एटीन टीम्स में से, वहाँ के जो टॉप फोर टीम्स होंगे उनके सर पे लग जाएगा एक एक बाउंटी। ठीक है, अब बाउंटी क्या है? Pretty much as the name suggest, अगर आप उनको एलिमिनेट करते हो तो आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलते हैं। तो मान लो हमारी जो टॉप टीम्स है, ले लो एक्सपार्क, चलो एक सेकेंड इसका कलर चेंज करते हैं। मान लो आपकी एक्सपार्क हो गई, सोल हो गई, गॉडल हो गई और जी, ये चार टीम्स आपकी टॉप कर रही हैं, ठीक है, फर्स्ट वीक के बाद। तो इन सब के सर पे एक एक बाउंटी लग जाएगा। ठीक है, तो जब लीग स्टेजेस स्टार्ट हो रहे हैं, मान के चलो कि जो सोलह टीम्स खेल रही है उनमें से किसी ने भी इनको एलिमिनेट किया, इन चार टीमों को, तो उनको उनके एलिमिनेशन पॉइंट्स तो नॉर्मल मिलेंगे ही मिलेंगे, but extra bonus ten points पर बाउंटी टीम के आपको मिलेंगे। तो सोच लो यहाँ पे चीज़ें थोड़ी सी और कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है कि अगर प्लेयर इनफैक्ट स्टार्टिंग का फर्स्ट जोन चल रहा है और आपका पावर प्ले एक्टिवेटेड है, तो वहाँ पे लेट से लेट से आपकी गुजरात टाइगर्स जीटी जाती है और इनमें से किसी भी टीम को एक मार देती है, ठीक है, और ये फर्स्ट जोन चल रहा है। मान लो जीटी जाके यहाँ पे ग्लोबल ई स्पोर्ट्स को मार देती है, तो क्या होगा, जीटी को फर्स्ट जोन के तो आपको नॉर्मल चार एलिमिनेशन थे, since it's the power play, मतलब आपको आठ पॉइंट्स तो मिल रहे हैं। उसके बाद एडेड बोनस में आपको टेन और पॉइंट्स मिलेगा। तो मान लो अगर फर्स्ट जोन में कोई भी टीम, कोई भी टीम, कोई भी बाउंटी होल्डिंग टीम को अगर मारती है तो एक्स्ट्रा दस पॉइंट्स बोनस, और अगर वो पावर प्ले में है तो आपके वहां पे भी डबल हो गए, तो अट्ठारह पॉइंट्स एक टीम के एलिमिनेशन के साथ एक टीम निकाल सकती है। आप ये सोच रहे होगे जो बाउंटी टीम्स का क्या, उनके पास भी एक्सेसिबिलिटी है। मान लो टीम एक्सपार्क, सोल, गॉडलाइक या ग्लोबल ई स्पोर्ट्स किसी को भी एलिमिनेट करते हैं तो उनको भी वो डबल पॉइंट्स मिलेंगे मिलेंगे, ठीक है, इतना तक क्लियर है। तो वो बाउंटी टीम्स आ कहाँ से रहे, जो टॉप फोर टीम्स हमारे फर्स्ट वीक के रहेंगे उनको बाउंटी, उनके ऊपर बाउंटी रहेगा। बट यहाँ पे है ट्विस्ट, हर मैच के बाद तो जो बाउंटी रहने वाला है वो सिर्फ और सिर्फ लीग स्टेजेस के लिए रहेगा। हर मैच के बाद जो भी टॉप फोर होंगी ओवरऑल स्टैंडिंग्स में उनके ऊपर बाउंटी रहेगा। तो जो टॉप फोर टीम थी उनमें से अगर कोई रिप्लेस कर देता है उनको तो वो बाउंटी शिफ्ट होके वो टॉप फोर टीम्स के ऊपर चले जाएगा और वो हर एक मैच के बाद चेंज होते रहेगा। तो टीम्स के पास पूरा अवसर है कि अगर आपको ज़्यादा पॉइंट्स कमाने हैं, कूदो एक बाउंटी टीम के ऊपर, उनको एलिमिनेट करो। अगर एलिमिनेट कर देते हो तो आपको दस बोनस पॉइंट्स मिल जाते हैं। बट अगर आप एक आध कैजुअलिटी लेते हो तो दैट्स नॉर्मल, आपको पूरा स्क्वाड वाइप करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपने एक बाउंटी टीम के ऊपर ड्रॉप क्लास ले लिया, आप दो मारे बस, वो बाउंटी टीम ने आपकी स्क्वाड वाइप कर ली, तो उसके लिए कोई बोनस पॉइंट्स है नहीं। तो ये बाउंटी सिस्टम जो रहेगा, वापस से बता देता हूँ, सिर्फ और सिर्फ लीग स्टेजेस तक रहने वाला है। जो हमारे प्लेऑफ्स और फाइनल्स है वहाँ only and only power play रहेगा। उसके बाद यहाँ पे हम लोग को लग रहा था कि नहीं यार मसाला उतना काफ़ी नहीं है और एक तड़का मारना पड़ता है, तो हमने इम्पैक्ट प्लेयर डाल दिया। IPL में जैसे एक इम्पैक्ट प्लेयर है, यहाँ पे भी एक इम्पैक्ट प्लेयर रहेगा। तो ये सिर्फ वीकेंड्स पे होंगे, सैटरडे संडेज पे होंगे, जो रिस्पेक्टिवली हर एक टीम के आईजीएल को बुलाया जाएगा, आइदर थ्रू चिट्स या फिर बाय सम अदर मीडियम, या फिर the IGL's call, it will be decided. उसके लिए I will keep you updated. तो इसीलिए सब्सक्राइब कर दो चैनल को और लाइक कर दो इस वीडियो को। मैं आपको बता दूंगा कि क्या बेसिस पे सिलेक्शन होगा। तो वो एक प्लेयर अपने टीम का सिलेक्ट करेंगे, जो भी प्लेयर रहेगा उस हफ्ते में, उस वीकेंड में, वो जितने भी एलिमिनेशंस निकालेंगे उसके उनको डबल पॉइंट्स मिलने वाले हैं दोस्तों। समझ लो पूरे थ्रू आउट दोस्त सिक्स मैचेस जो रहेंगे डबल पॉइंट्स। मान लो अगर हम लेके चलते हैं आपकी टीम एक्सपार्क, सारंग को बनाया गया आपका इम्पैक्ट प्लेयर, ठीक है, इमेजिन करो किस हद तक पॉइंट्स कलेक्ट हो सकते हैं। एक तो आपका लीग स्टेजेस अगर चल रहा है, बाउंटी भी एक्टिवेटेड है, ठीक है, तो अगर कोई बाउंटी टीम के पीछे सारंग जाता है, ठीक है, सारंग पूरे बाउंटी टीम को एलिमिनेट करता है और वो फर्स्ट जोन में करता है, तो फर्स्ट जोन के तो आपको पावर प्ले के डबल पॉइंट्स मिले, तो जो स्क्वाड एलिमिनेशन है उसके तो आपको एट पॉइंट्स, ठीक है। अगर सारंग ने किया इसका मतलब दुगना हो जाएगा, इज इक्वल टू सोलह, सोलह पॉइंट्स, सोलह पॉइंट्स कमाए सारंग ने। और अगर वो टीम कोई bonus holding, in fact bounty holding team होगी तो उसके आप दस पॉइंट्स एक्स्ट्रा ऐड कर दो, तो टोटल एक स्क्वाड से एट द मैक्स आप 26 पॉइंट्स ले सकते हो। अगर सेम सारंग ने या फिर जो भी प्लेयर ने जिसके ऊपर वो इम्पैक्ट प्लेयर का ठप्पा लगा है, ठीक है, अगर वो जाता है दूसरे बाउंटी टीम्स को भी हंट करता है, वहां पे भी निकालते हैं एलिमिनेशंस, तो 20, अगर दो टीम्स को ऐसे आठ एलिमिनेशंस निकाल लिए भी फर्स्ट जोन में, तो 52 पॉइंट्स सिर्फ दो स्क्वाड्स को एलिमिनेट करके वो निकाल सकता है। So that is going to be the impact player. तो ये भी एक कॉन्सेप्ट था, ये भी समझा दिया। और वापस से बता दूं, ये जो इम्पैक्ट प्लेयर का कॉन्सेप्ट है वो सिर्फ और सिर्फ आपके लीग स्टेजेस के लिए ही एप्लीकेबल रहेगा। ग्रैंड फाइनल्स और आपके प्लेऑफ्स के दौरान ओनली एंड ओनली आपके पावर प्ले जो टू पॉइंट्स। तो ये तो था पूरा फॉर्मेट जो हमने एक्सप्लेन कर दिया है। तो काफ़ी मज़ा आने वाला है। ये फॉर्मेट के ऊपर आपके क्या राय हैं आप डेफिनेटली कमेंट सेक्शन पे बताना। कोई भी कंफ्यूजन है वो भी बता देना, मैं आके लाइव stream पे क्लैरिफाई कर दूंगा। एंड प्लीज़ वापस से एक और बार रिक्वेस्ट है, we are very close to hundred K, finally कर दो। Lot of content coming out from BGMS, so I hope आपको अच्छा लगा। And also do let us know कि कमेंट सेक्शन पे आपके टॉप थ्री कौन होने वाले हैं फॉर दिस BGMS एंड किसके सबसे ज़्यादा ड्रॉप कलेश हमें देखने को मिलेंगे। ठीक है, चलिए, मेरा नाम है FyXs, मैं लेता हूँ आपसे अलविदा, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।